चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और ऐप को डाउनलोड करना ना भूलें।
नमस्ते साथियों, मैं सोनू आर्य और हम एक बार फिर आपके मध्य उपस्थित हैं एक नए विचार के साथ। और आज हम जिस क्रांतिकारी के विषय में आपसे बात करेंगे वो क्रांतिकारी सुप्रसिद्ध भारतीय क्रांतिकारी रहे वीर सावरकर के शिष्यों में से एक थे। आज हम बात करेंगे सुप्रसिद्ध भारतीय क्रांतिकारी मदन लाल धींगरा के विषय में। साथियों, मदन लाल धींगरा का जन्म 18 सितंबर अठारह को अमृतसर में हुआ। इनके पिता दत्तामल अमृतसर के जाने माने नेत्र विशेषज्ञ सिविल सर्जन थे। इनकी माताजी एक भारतीय संस्कारों वाली साधारण महिला थी। इनके जो इनका जो परिवार था वो बहुत ही समृद्ध था। जब मदन लाल धींगरा पाँच वर्ष के थे तभी इनका झुकाव क्रांतिकारी गतिविधियों की तरफ हो गया। मदाल मदन लाल धींगरा ने जब 1904 में एमए के जब ये छात्र थे तब कॉलेज में जो इन्हें जर्सियां पहनने के लिए दी जाती थी वो ब्रिटेन से आयातित कपास की बनी होती थी। इसी के विरोध में इन्होंने अपने कॉलेज में इस इसके विरोध में एक जो है छात्र संगठन का स्थापना की और इस जो कृत्य था इसकी उन्होंने जो है ओजपूर्ण शब्दों में इसकी भर्त्सना की। इसी के कारण, इसी के मद्देनज़र उन्हें कॉलेज से निष्कासित कर दिया गया। बाद में इनका विवाह एक पंजाबी लड़की से ही हुआ और फिर बाद में इन्होंने जो है घर से दूर रहने के कारण अपना जो है जीवन यापन करने के लिए एक तांगा कंपनी में क्लर्क के पद पर इन्होंने कुछ समय के लिए नौकरी की। बाद में एक कंपनी में ये मजदूर भी रहे और वहाँ इन्होंने जब मजदूर यूनियन बनाने का निश्चय किया तो उनके इस कृत्य को देख करके इन्हें वहाँ यूनियन से भी बाहर निकाल दिया गया। तभी कुछ समय उपरांत इनके बड़े भाई रहे, इनके जो बड़े भाई थे उन्होंने इनको जो उच्च शिक्षा प्राप्त करवाने के उद्देश्य से इंग्लैंड भेजने का निर्णय लिया। 1906 में ये लंदन पहुंच गए और वहां इन्होंने लंदन विश्वविद्यालय में मैकेनिकल इंजीनियरिंग की पढ़ाई ये वहां रह करके करने लगे। 1905 में जब भारतवर्ष में बंग भंग आंदोलन चरम सीमा पर था तो उस आंदोलन की गूंज उस समय ब्रिटेन में भी ज़बरदस्त तरीके से सुनाई दे रही थी। उस समय ब्रिटेन में जो पढ़ रहे भारतीय छात्र थे वो भारत में हो रही घटनाओं के विषय में खुल करके चर्चा किया करते थे। उस समय लंदन के अंदर चल रहे पंडित श्यामजी कृष्ण द्वारा पंडित श्यामजी कृष्ण वर्मा द्वारा स्थापित इंडिया हाउस में उस समय वहाँ उपस्थित वीर सावरकर के ओजपूर्ण और ओजस्वी एक तरह से वहाँ भाषण हुआ करते थे, जो वहाँ के नौजवानों में, युवाओं में रह रही, वहाँ के नौजवानों में राष्ट्र भावना और देशभक्ति की जो भावना थी उसको दिन प्रतिदिन बलवती वो कर रहे थे। वहीं मदन लाल धींगरा की भेंट सावरकर से होती है और सावरकर इन्हें अपना शिष्य बना लेते हैं। वही लंदन हाउस में सावरकर इन्हें निशानेबाजी का प्रशिक्षण देते हैं, बंदूक चलाने और हथियार चलाने का प्रशिक्षण उनके द्वारा इन्हें दिया जाता है। साथियों, जब एक दिन वीर सावरकर लंदन हाउस में ही कुछ भारतीय छात्रों के बीच में अपना ओजस्वीपूर्ण भाषण या व्याख्यान जब रख रहे थे तो पास के ही एक कमरे में बैठ कर के मदन लाल धींगरा और उनके कुछ साथी मनोविनोद कर रहे थे। सावरकर ने अपना भाषण बीच में ही रोका और उनके पास आकर के इनको झिड़कते हुए कहा, क्या यही बहादुरी है? सावरकर के इस प्रकार के बयान से एक तरह से ये शर्मिंदा हो गए और एक लंबे समय तक ये सावरकर के पास इंडिया हाउस नहीं गए। तभी कुछ दिनों के उपरांत एक दिन से ये वीर सावरकर के, के पास जाते हैं और उनसे ये पूछते हैं कि क्या शहादत का समय आ गया है। तो वीर सावरकर इनसे कहते हैं कि एक शहीद जब अपना बलिदान देने का निश्चय कर लेता है, ठीक उसी समय शहादत का समय आ जाता है। कुछ समय उपरांत ब्रिटेन में ये चल रहे एक ब्रिटिश संगठन इंडियन नेशनल एसोसिएशन के ये सदस्य बन जाते थे। जो ये संगठन था, ये भारतीय छात्रों को जो वहाँ रहा करते थे उनको राष्ट्रवादी गतिविधियों से दूर रहने की एक तरह से प्रेरणा दिया करता था। ये उसके सक्रिय सदस्य बन जाते हैं और उस संगठन की जो महासचिव थी, जो कि एक ब्रिटिश महिला थी, उनके ये विश्वास पात्र बन जाते हैं। उनका विश्वास जीतने में एक तरह से ये जो है सफलता प्राप्त कर लेते हैं। साथियों, कुछ समय उपरांत जो वहाँ आने जाने वाले ब्रिटिश अधिकारी जो होते थे वो उनसे तालमेल करते हैं, उनसे घुल मिल जाते हैं और उनका विश्वास प्राप्त कर लेते हैं, जो कि उनकी एक योजना का एक महत्वपूर्ण हिस्सा था। कुछ समय उपरांत ये वहाँ लोकमान्य तिलक के निवास स्थान के ऊपर वीर सावरकर से भेंट करते हैं और उनसे ये कहते हैं कि मैं लंदन में जो सर कर्जन वाइली है, जो कि एक ब्रिटिश गुप्तचर हैं, एक ब्रिटिश जासूस हैं, उनकी हत्या करना चाहता हूँ। इन्हीं साथियों में आपको जानकारी के लिए बता देना चाहूँगा, जो कर्जन वाइली थे, इन्होंने ही जो है इन्हीं के गुप्तचर कुछ जो है भारतवर्ष में भी थे और इन्हीं के गुप्तचरों के कारण वीर सावरकर के जो बड़े भाई थे गणेश सावरकर, उनको आजीवन काले पानी की सज़ा हुई थी। वीर सावरकर मदन लाल धींगरा के इस कार्य की प्रशंसा करते हैं और वो अपनी तरफ से एक ब्राउनिंग पिस्तौल मदन लाल धींगरा को देते हुए कहते हैं, यदि तुम अपने उद्देश्य में असफल हुए तो ज़िंदगी में मुझे कभी भी मुंह मत दिखाना।
साथियों, इसी को आधार बना करके मदन लाल ढींगरा अपने निवास स्थान पर आते हैं और वहाँ उस पिस्तौल से लगातार वो जो है अचूक निशाना लगाने का अभ्यास करते हैं। और तभी कुछ दिनों बाद जब ब्रिटेन के ही जहांगीर मेमोरियल इंस्टीट्यूट में एक कार्यक्रम ब्रिटिश अधिकारियों के द्वारा रखा जाता है और इस कार्यक्रम में जो सर वाइली करजन, जो करजन सर करजन वाइली जो थे, उन्हें भी उस समारोह में उपस्थित होना था। सर करजन वाइली उस समारोह उपस्थित होने के लिए चले जाते हैं। मदन लाल ढींगरा अपना जो है काला कोट पहनते हैं, ऊपर सर पर पंजाबी पगड़ी वो लगाते हैं और अपना पिस्तौल लेकर के वो समारोह में शामिल होने के लिए चल पड़ते हैं। साथियों, ये दुर्भाग्य की ही बात कहेंगे, जब उस समारोह में शामिल शामिल होने के लिए मदन लाल ढींगरा पहुँचे तो उनके पास जो निमंत्रण पत्र जो था, जिसके ज़रिए वो अंदर प्रवेश पा सकते थे, वो वो अपने घर ही छोड़ आते हैं। परंतु चूंकि वो उस संस्था के सक्रिय सदस्य थे तो उनका जो है अंदर प्रवेश हो जाता है, उन्हें अंदर प्रवेश मिल जाता है। वहीं जब समारोह समाप्त होता तो समारोह की समाप्ति के ऊपर जो सर करजन वाइली थे, मदन लाल ढींगरा, उनसे बात करने के बहाने उनके पास चले जाते हैं और जब करजन वाइली उनसे मिलते हैं, नमस्ते वो उनसे करते हैं और जब करजन वाइली उनसे बात करने के लिए अपना सर नीचे की तरफ झुकाते हैं तो मदन लाल मदन लाल ढींगरा के पास जो पिस्तौल थी उसमें उन्होंने लगभग छः गोलियां बल करके रखी हुई थी। तो पाँच की पाँच गोलियां मदन लाल ढींगरा सर करजन जो वाइली था उसके सीने में पांच गोलियां उतार देते हैं और सर करजन वाइली की हत्या वहीं कर देते हैं। उन्हें एक तरह से उन्हें वहीं ढेर कर देते हैं। उस समय उनके पास एक ब्रिटिश जो पादरी था वो खड़ा हुआ था। उन्होंने मदन लाल ढींगरा को पकड़ने की कोशिश की तो सर मदन लाल ढींगरा उसके ऊपर भी फायर करते हैं और उसे भी हम लोग पहुंचा देते हैं। वहाँ उपस्थित अन्य ब्रिटिश अधिकारी जब उन्हें गिरफ्तार करने का प्रयास करते हैं तो उनके साथ मदन लाल ढींगरा की जो है मुठभेड़ होती है और एक जो अधिकारी था मदन लाल ढींगरा उनकी जो है मुठभेड़ में पसलियाँ तोड़ देते हैं। वहीं मुठभेड़ में साथ ही उनका चश्मा जो है वो छूट करके नीचे गिर जाता है और उन्हें जो है देखने में कठिनाई अनुभव होती है। तो मदन लाल ढींगरा चुपचाप शांत तरीके से वहाँ खड़े हो जाते हैं और अपने आप को अपने आप का आत्मसमर्पण कर देते हैं। जब ब्रिटिश अधिकारी उन्हें पकड़ते हैं और उन्हें अदालत परिसर में जब खड़ा किया जाता है तो उनका केस बहुत ज़्यादा लंबा ब्रिटिश सरकार नहीं चलाती और केवल मात्र एक ही दिन उनका मुकदमा जो है वो पूरा हो कर लिया जाता है और उन्हें जो है फांसी की सज़ा सुना दी जाती है। जब फांसी की सज़ा उन्हें सुजा सुनाई दी गई सुनाई गई तो मदन लाल ढींगरा फांसी के विषय में अपने जो है विचार प्रकट करते हुए जो है ब्रिटिश साम्राज्य को एक तरह से बहुत भयंकर शब्दों में कोसते हैं और कहते हैं कि ब्रिटिश साम्राज्य को उन्हें सज़ा सुनाए जाने का कोई अधिकार नहीं है। और उन्होंने उन्होंने ब्रिटिश जो जज महोदय थे उनके सामने अपनी बात को रखते हुए ये भी कहा कि जिस प्रकार ब्रिटिश लोग नहीं चाहते कि जर्मन लोग उनके ऊपर अधिकार करें, ठीक उसी प्रकार ब्रिटिश जो सरकार है उनको भी जो है भारतवर्ष के ऊपर अधिकार करने का कोई एक तरह से जो है उन्हें अधिकार नहीं है। भारत को गुलाम बनाने का उन्हें भी कोई अधिकार नहीं है। उन्होंने कहा कि जिस प्रकार ब्रिटिश सरकार कांगो रूस के अंदर मानवता की बात करती है और वहीं दूसरी तरफ ये सरकार भारतवर्ष में मानवता का कत्ल करती है, इससे बड़ी जो धोखेबाज है वो सरकार, आडंबरों की जो सरकार है वो कोई और नहीं हो सकती। तो साथियों, इस प्रकार जो मदन लाल धींगरा थे वो जो है अपना वक्तव्य ब्रिटिश अदालत के समक्ष रखते हैं और कहते हैं कि मैंने जो जो ब्रिटिश जासूस था सर कर्जन वाइली, उसकी मैंने जो हत्या की उसके ऊपर मुझे कोई अफसोस नहीं है। मैंने जानबूझ करके उसकी हत्या की और मैंने भारतीयों के ऊपर किए किए जा रहे अत्याचारों का एक तरह से प्रतिशोध लिया। तो साथियों, लगभग 17 अगस्त 1909 को ब्रिटेन की पेंटन मिला जेल के अंदर सुप्रसिद्ध भारतीय क्रांतिकारी मदन लाल धींगरा को फांसी पर लटका दिया जाता है। फांसी से कुछ समय पूर्व उन्होंने जो है अपनी अंतिम इच्छा व्यक्त की और उन्होंने कहा कि उनका अंतिम संस्कार जो है वो हिंदी रीति रिवाजों के अनुसार किया जाना चाहिए। परंतु साथियों, आपको जानकर के ये आश्चर्य होगा कि उनको जो है फांसी पर लटकाए जाने के बाद जो उनका शव था, उस शव को जब उनके जो है परिवार को सौंपने की बात कही गई तो उनके परिवार वालों ने उनका शव लेने से जो है इनकार कर दिया। और केवल मात्र इतना ही नहीं, उन्हीं के परिवार के लोगों ने वो अपने नाम के आगे जो धींगड़ा शब्द लगाया करते थे वो धींगड़ा शब्द भी लगाना उन लोगों ने एक तरह से हटा लिया। उसके बाद उन्होंने धींगड़ा शब्द अपने सरनेम के आगे एक तरह से नहीं लगाया। तो वहीं ब्रिटेन की पेंटन मिला जेल के अंदर ही चुपचाप तरीके से जो है मदन लाल धींगरा को दफना दिया जाता है। और साथियों, मैं आपको जानकारी के लिए बताना चाहूँगा, इसी जेल के अंदर 1940 में सुप्रसिद्ध भारतीय क्रांतिकारी शहीद ऊधम सिंह को भी फांसी दी गई थी और वहीं उनका अंतिम संस्कार भी किया गया था। 1976 में जब कुछ भारतीय राजनीतिक अधिकारी पेंटन मिला जेल के अंदर शहीद ऊधम सिंह के अवशेषों को खोज रहे थे तो वहीं उन्हें शहीद ऊधम सिंह के अवशेषों के साथ साथ मदन लाल धींगरा के अवशेष भी मिलते हैं और उसको वो अस्थि कलश में डाल करके भारतवर्ष में ले आते हैं। आज भी जो मदन लाल धींगरा इनके अवशेष महाराष्ट्र के अकोला ज़िले के एक चौक के ऊपर रखे हुए हैं, उस चौक का नाम भी इनके नाम के ऊपर रखा गया था। साथियों, ये थे भारतवर्ष के अमर क्रांतिकारी मदन लाल धींगरा, जिन्होंने भारतवर्ष से बाहर विदेशों में रहते हुए अपने देश की स्वतंत्रता के लिए कार्य किया और अपना अपने साहसिक कार्यों के द्वारा भारतवासियों के सम्मान को ऊंचा किया और अपने प्राणों का उत्सर्ग करके राष्ट्र की बलिवेदी पर आहूत हो गए। फिलहाल आज की कड़ी में इतना ही। हम आपसे इजाज़त लेना चाहेंगे। एक बार फिर आपसे भेंट होगी एक नए विचार के साथ। तब तक देखते रहिए Mission Aryavart. जय हिंद।
चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और ऐप को डाउनलोड करना ना भूलें।